आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूं कि अगर आप फ्रंट में बोट नेक और बैक में डीप नेक गला रखते हैं तो उसकी कटिंग आप कैसे करेंगे, उसकी शोल्डर कितना लेंगे और उसका आर्म होल की कटिंग कैसे करेंगे, वो मैं प्रॉपर तरीके से बताऊंगा, चाहे वो साइज कोई भी हो, ठीक है। अगर बैक में और फ्रंट में दोनों बोट नेक होती है तो आप इजी और आराम से कटिंग कर लेते हैं, लेकिन दिक्कत कहाँ आती है, जब आप फ्रंट का नेक बोट रखते हैं और बैक का नेक डीप रखते हैं तो इसमें आपको दिक्कत होती है, ठीक है। अब 10 इंच तक डीप रखते हैं या 9 इंच रखते हैं या 8 इंच रखते हैं, उससे फ़र्क नहीं पड़ता है। फ्रंट नेक बोट होना चाहिए और बैक नेक डीप होना चाहिए। तो उसके लिए मैं आज फार्मूला बताऊंगा और प्रॉपर तरीका बताऊंगा कि आप आर्म होल कैसे कटिंग करेंगे, शोल्डर कैसे कटिंग करेंगे, ठीक है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। ये मैंने दो अलग-अलग कपड़ा ले लिया है और फोल्ड कर लिया है, डबल फोल्ड किया हुआ है ताकि आप लोगों को समझा सकूं। एक में फ्रंट कटिंग करूंगा और एक में बैक कटिंग करूंगा। एक चीज़ का आपको और ध्यान देना है कि ये सिर्फ और सिर्फ katori blouse और Prince cut होगा, उसमें काम आएगा। अगर सिंगल डॉट है और फोर टक्स है तो उसके लिए मेथड थोड़ा सा अलग हो जाता है, ठीक है। तो इसमें मैं वही बताऊंगा फ्रंट और बैक दोनों कैसे कटिंग आपको करना है। तो इसमें क्या करना है, आपको फ्रंट पहले कटिंग करना है और बैक बाद में कटिंग करना है। अगर आप फ्रंट में ओपन रखना चाहते हैं तो जो खुला हुआ भाग है वो अपने साइड ले लेना है आपको इस तरीके से। सबसे पहले मैं एक सीधी निशान लगाऊंगा ताकि जो एक्स्ट्रा कपड़ा है वो हट जाए। उसके बाद हम ऐसे करके इस साइड आई और हुक पट्टी बनाने के लिए आधे इंच की मार्जिन लूँगा, ठीक है। अब शोल्डर की मेजरमेंट आपका जो भी आए बॉडी में, यानी बॉडी से अगर जो भी मेजरमेंट लिया है उससे अगर बैक में डीप रखते हैं और फ्रंट में बोट नेक रखते हैं तो जो शोल्डर का मेजरमेंट आपका आएगा बॉडी से उससे एक इंच कम कटिंग करना है, ठीक है। इस मार्जिन के बाद, ठीक है, ये मार्जिन छोड़ने के बाद तो हमारा जो शोल्डर है नाप लिया हुआ वो 15 इंच है, तो इसको हम 14 इंच कटिंग करेंगे। तो 14 इंच का आधा होता है 7 इंच, तो हम 7 इंच पे निशान लगाएंगे। ये हमारा 40 साइज का ब्लाउज है, तो इसमें जो आर्म होल है वो 18 इंच रेडी है, ध्यान रखना। तो हमारा जो कैलकुलेशन है जिस हिसाब से हम आर्म होल निकालते हैं, अगर 40 का साइज है तो उसमें 6 से डिवाइड करेंगे, 6.66 आता है तो हम यहाँ पे रखेंगे 6.5 इंच, ओके। और यहाँ हमने 7 इंच मेजरमेंट लिया है तो इधर भी हम 7 इंच मेजरमेंट कर देंगे, ठीक है। अब अपर चेस्ट जो है हमारा उसके चौथे भाग 9.75 आता है तो हम 9.75 ही रखेंगे इसमें, ठीक है, यानी पौने दस इंच। यहाँ पे ये मार्जिन हमारे पास कम है तो इसको हम छोड़ देते हैं, सिर्फ आपको समझाने के लिए मैं लिया हूँ।
इसके बाद आपको जो भी मार्जिन रखना है आप रख सकते हैं। इस लाइन को हम सीधा कर देंगे, ठीक है। अब इधर से हम आधा इंच अंदर की ओर लेंगे, ध्यान दीजिएगा, आधा इंच इधर ले लेंगे और इसको हम ऐसा क्रॉस कर देंगे, ठीक है। देखिए अब इसको ऐसा गोलाई दे देंगे, ठीक है। अब हम आर्म होल की मेजरमेंट करेंगे। यहाँ से हमारा रेडी होगा, यहाँ से देखिए, यहाँ से आर्म होल ज्वाइन लगने के बाद तो हम यहीं से मेजरमेंट लेंगे, ठीक है। ऐसा देखिए यहाँ पे जो है साढ़े नौ इंच आ गया है, ठीक है। तो आधा इंच जो है यहाँ पे दबाव चला जाएगा, अठारह इंच का आधा नौ इंच हो गया, ठीक है। ये क्लियर है डाउट। अब जो है नेक की बारी है, नेक की कटिंग कैसे करेंगे ध्यान रखिएगा, फ्रंट पल्ला है तो नेक जो है अगर आगे और पीछे दोनों बोट है तो उसमें हम चार इंच लेंगे, ठीक है। लेकिन अगर पीछे डीप है और आगे बोट है तो हम उसमें पच्चीस कम कर देंगे, यानी पौने चार इंच ही लेंगे, ठीक है। पौने चार इंच लेंगे यहाँ पे, और यहाँ पे हम चार इंच ही लेंगे। अगर आपने बोट नेक की ब्लाउज कटिंग कैसे की जाती है वो नहीं देखा है वीडियो तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहाँ से देख लेना। फिर इधर पौने चार है तो इधर भी हम पौने चार पे निशान लगा देते हैं और इसको ऐसा बॉक्स बना देंगे। फिर इसको हम ऐसा निशान लगा देंगे, ठीक है। अगर आपको ये नेक और ज़्यादा चौड़ा चाहिए तो आप आपके अकॉर्डिंग चौड़ा या कम कर सकते हैं, क्योंकि सभी लोग की बॉडी जो होती है वो अलग-अलग होती है, ठीक है। अगर इसके अंदर और कोई पट्टी वगैरह लगाना है, फ्रिल लगाना है तो आप थोड़ा और ज़्यादा कटिंग करें, ओके। अब हम बैक की कटिंग करेंगे, नीचे की पार्ट हम नहीं बता रहे हैं, सिर्फ आर्म होल, शोल्डर और गला बता रहे हैं, ठीक है। बैक में टोटल बताएंगे हम आपको। अब बैक की पार्ट कैसे कटिंग करेंगे वो समझिएगा। उसके लिए भी हम इसको पूरा सीधा निशान लगाएंगे, ठीक है, और इसकी लंबाई के भी निशान लगा देंगे हम। लंबाई जो है हमारा इसमें साढ़े चौदह इंच है तो इसको हम साढ़े पंद्रह इंच पे निशान लगा देंगे, ओके। अब शोल्डर जो है इसमें बैक में डीप नेक जैसा, डीप नेक में जैसा शोल्डर लेते हैं हम, उसके हिसाब से लेना है आपको शोल्डर। यानी 40 के साइज में हमें साढ़े ग्यारह इंच तैयार करना है तो हम इसको कटिंग करेंगे साढ़े बारह इंच, ठीक है। तो साढ़े बारह इंच के आधा जो होता है सवा छः इंच, तो हम सवा छः इंच पे निशान लगाएंगे, ओके। देखिए ऐसा, और यहाँ से फिर से साढ़े छः इंच, डन। उसके बाद सवा छः यहाँ लिया है तो यहाँ भी हम सवा छः ले लेंगे और ये दोनों को ऐसा हम मिला देंगे, ठीक है। और इसको हम सीधा कर देंगे। अब क्योंकि बैक का गला जो है हमारा 10 इंच है तो जाहिर है कि 10 इंच गला है तो ये वाला भाग इधर भगेगा, ठीक है। तो उसमें क्या करना है, हमारा जो अपर चेस्ट है उसमें आता है पौने दस इंच, तो इसको जब हम कटिंग करेंगे साढ़े नौ इंच, साढ़े नौ इंच पे ही निशान लगाएंगे इसको, ठीक। और इसको हम ऐसा करके और नॉर्मल शेप हम दे देंगे इसमें, ठीक है, नॉर्मल शेप। अब फिर हम इसको भी मेजरमेंट करेंगे कि हमारा इसमें पीछे का भाग है वो 9 इंच आ रहा है कि नहीं। देखिए इसमें 9 इंच आ रहा है, तो अब क्या होगा, उसमें साढ़े नौ, इसमें हमने साढ़े नौ लिया और इसमें हमने लिया 9 इंच, ठीक है। अब इसको क्या करना है, यहाँ पे डॉट लगाएंगे हम, तो डॉट बैक में लगता है साढ़े तीन पौने चार, जिसके हिसाब से आप लोग लगाते हैं। यहाँ पे हमने डॉट का निशान लिया और 1 इंच मार्जिन दे दिया डॉट का। अब इसका कमर जो है 37 इंच है, तो उसका चौथा भाग जो होता है 9.25 होता है, यानी सवा नौ इंच, और 1 इंच ये तो सवा दस इंच पे हम निशान लगाएंगे, ओके। और यहाँ पे आधा इंच या पौना इंच ऊपर निशान लगा देंगे। क्यों? क्योंकि ये डॉट मारेंगे तो ये नीचे भागेगा, आर्मोल भी आधा इंच नीचे भागेगा, तो ये भी साढ़े नौ इंच हो जाएगा, ठीक है। 9 इंच कटिंग करेंगे तो ये साढ़े नौ हो जाएगा। आपको समझ में आ गया? देखिए ऐसा। अब नेक के निशान कैसे लगाएंगे वो चीज़ ध्यान दीजिएगा आप, ठीक है। नेक के निशान लगाने के लिए थोड़ा सा फार्मूला अलग है, समझिएगा। ये नेक के निशान लगा दिया हमने, आर्मोल के निशान लगा दिया। अब ये वाले भाग को आपको माप लेना है कितना आ रहा है, ऐसा मापना है। इसमें कितना आ रहा है, साढ़े तीन इंच, तो इधर से आपको साढ़े तीन इंच पे निशान लगा देना है। क्लियर है, समझ में आया कि कैसे शोल्डर की कटिंग होगी। ये वाला भाग मापना है आपको और यही माप यहाँ पे लगा देना है, इसमें गले की निशान नहीं देखना है आपको, ठीक है। ऐसा नाप देना है, ओके। अब ये जितना भी बच जाए उसको छोड़ देना है। अब यहाँ से हम 10 इंच पे गला का निशान लगाते हैं, 10 इंच क्योंकि हमारा तैयार करना है तो हम 10 इंच पे लगाएं। अब अगर आपको बैग में ज़्यादा ब्रॉड चाहिए, यानी बैग का गला ज़्यादा चौड़ा चाहिए, ज़्यादा, उम, खुला हुआ चाहिए, तो आप यहाँ पे उसके हिसाब से पौने चार साढ़े तीन लगा सकते हैं निशान, ठीक है। अगर आपको ज़्यादा खुला हुआ नहीं चाहिए तो आप यहाँ पे पौने तीन है तो यहाँ पे आप सीधा 3 इंच पे निशान लगा दीजिए, ज़्यादा फर्क मत कीजिए, ठीक है। अगर ज़्यादा चाहिए तो बढ़ा सकते हैं, ज़्यादा नहीं चाहिए तो आप इतना ही पे निशान लगा दीजिए, ओके। और इसको ऐसा और इसको ऐसा, ठीक है। और फिर ये ऐसा देखिए ये गला कट गया। अगर आपको ज़्यादा चौड़ा चाहिए तो और इस साइड के भाग बढ़ा सकते हैं, जितना इधर बढ़ाएंगे ये वाली भाग उतना खुल जाएगा, ठीक है। अब इसको हम कटिंग कर देते हैं, फिर आपको बताते हैं। देखिए मैंने कटिंग कर दिया टोटल बैक और फ्रंट दोनों, गला हमारा ऐसा आएगा, ठीक है। अब इसको हम ज्वाइन करके दिखाते हैं कैसे ज्वाइन होने पे फिटिंग आएगा, ओके। तो इसको हम ऐसा रख देते हैं पूरा खुला हुआ, और देखिए इस तरीके से, ठीक है। अब देखिए इसमें जो है फिटिंग की सिलाई यहाँ पे है और इसमें यहाँ पे है, इसमें यहाँ पे है और इसमें यहाँ पे है। अब एक चीज़ आप ध्यान दीजिएगा कि मैंने फ्रंट में जो है पौने दस इंच रखा था और बैक में साढ़े नौ इंच रखा था, फिर भी ये थोड़ा सा बढ़ गया, ठीक है, बढ़ गया कि नहीं बढ़ गया। तो इसी हिसाब से होता है इसकी कटिंग। और यहाँ पे जो है परफेक्ट अपने आप फिटिंग आ जाएगा, आपका आर्म होल भी परफेक्ट आ जाएगा इस तरीके से जितना आपको चाहिए, और नेक भी जितना चाहिए उतना आ जाएगा, शोल्डर भी उतना आ जाएगा। तो हमें उम्मीद है कि आपको समझ में आ गया होगा कि अगर बैक में डीप और फ्रंट में बोट नेक है गला तो कैसे आप कटिंग करेंगे आर्म होल की, कैसे कटिंग करेंगे आप शोल्डर की, और कैसे कटिंग करेंगे आप पूरे ब्लाउज की, ठीक है, चाहे वो साइज कोई भी हो। एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। फिर मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।